आज कार्तिक पूर्णिमा है धार्मिक दृष्टी कोंड से देखा जाए तो आज का दिन भारत के लिए काफी महत पून भी है महीं भारत के साथ साथ दुनिया भर के वैज्ञानिकों के लिए भी आज का दिन काफी खास और दुल्लब संयोग माना जा रहा है क्योंकि आज पूरा चांद दिखेगा ही उसके साथ ही चंद ग्रहन भी लगेगा हैरानी की बात तो ये है कि बीते शनिवार से यानि की पिछले तीन दिनों से पूरा चांद देखने को मिल रहा है जो अपने आप में ही एक अद्भुत चमतकार है उसके साथ ही आज दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग समय पर तीन बार चंद ग्रहन देखने को मिलेगा अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने भी बताया कि आज पूरा चांद दिखेगा जो शनिवार से ही लगभग पूरा नजर आ रहा है धरती के बाहरी परचाई से होकर गुजरने के कारण आज पेन्यूम्बरल चंद ग्रहन लगेगा यानि आज तीन बार पेन्यूम्बरल चंद ग्रहन देखने को मिलेगा जो भारतिय समय के हिसाब से सुमवार को दुपहर एक बज़ कर दो मिनट पर और तीन बज़ कर बारा मिनट पर साथी शाम को पांच बज़ कर तेईस मिनट पर देखने को मिलेगा वहीं दुनिया भर के अलग-अलग वैज्यानिक इस पेनिब्रिल चंडर ब्रहन को अपने टाइम जोन के हिसाब से देखेंगे वहीं भारतिय परंपरा के अनुसार भी आज का दिन काफी खास है आज के दिन को हिंदू, सिक और जैन कार्तिक पूर्णिमा के रूप में मनाते हैं कुल मिलाकर देखा जाए तो आज के दिन में धार्मिक और वैज्यानिक मिला-जुला संयोग देखने को मिल रहा है जो नवंबर में होने वाले इस कार्तिक पूर्णिमा को और भी विशेश बना रहा है इसी के साथ अभी फिलाल इतना ही देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए ABNN